हेलो एवरीबरण हाई तो कैसे हैं आप सभी लोग आशा करते हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे अच्छे से आपके तैयारी चल रही होगी अगर कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आए जो की आती है ऐसी किसी की लाइफ नहीं होती कि जुसमें प्रॉब्लम नहीं आत ऐसा हो कि आपका तरीका ही गलत हो, तो लक्षे को मत छोड़ो, ठीक है, लक्षे is not a boy, राइट, लक्षे is आप जिस भी चीज पर फोकस कर रहे हो, जो भी आपका aim है, target है, उसको मत छोड़ो, तरीका बदल लो, बट उसको अचीव कर के रहो, है ना, तो बात बहुत छोटी सी है, पर बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी क्यूं है, वो इसलिए है, क्यूंकि अगर आप चीजों को छोड़ के, आपको लगेगा कि नहीं, अब नहीं हो पा रहा, और आप छोड़ छोड़ के, अगर ऐसे करने लगोगे, तो आप कभी भी कुछ अचीव नहीं कर पाऊंग कोई नहीं करते हैं, कभी न कभी तो किसमत चमकती है या आपकी महनत रंग लाती है, हैं नहीं वह बोल जाता है तो कभी तो ऐसा हो गई होगा, चैलो आप इसी के साथ आज के सes Due की शुरुपार करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं, पहला क्वेश्चन तो नहीं है, इससे पहले question से पहले हम एक बार discuss कर लेते हैं, कौन सा day, कौन सा week हम इस 24 सारिक से मनाएंगे, तो देखो, अगर 24 सारिक से मैं बात करूँ, तो दो week start होते हैं, एक होता है 24 से 31 October तक का, और एक होता है 24 से 30 October तक का, तो 24 से 31 October को हम बनाते हैं, Global Media and Information Literacy Week, ठीक है, क्या बनाते हैं, Global Media and Information Literacy Week, तो इसकी theme क्या है, इसकी theme है, Media and Information Literacy in Digital Space, a Collective Global Agenda, ठीक है, दुबाया देखते हैं, Media and Information Literacy in Digital Spaces, a Collective Global Agenda, इसकी theme है, किसकी Global Media and Information Literacy Week की है न, जो 24 से 31 October के बीच बनाया जाता है, अगर मैं Disarmament Week की बात करूँ, तो Disarmament Week, आप कह सकते हैं, 24 से 30 October के बीच बनाया जाता है, and ये basically, इसलिए मैं अच्छा Disarmament होता क्या है, मतलब जब आप weapons को, ठीक है, प्रमानू हतियार या किसी भी तरह के हतियार को use ना करने का फैसला करते हैं, ठीक है, that is Disarmament, और उसी के लिए, उसी को promote करने के लिए, एक week define है, जिसे हम Disarmament Week कहते हैं, और ये 24 से 30 October तक हम मनाते ह हैं, है ना हर साल, अब 24 अक्टूबर तारीक important है, क्योंकि United Nation Day मनाते हैं, और World Development Information Day, ये दो डे मनाया जाते हैं, चीक है, World Development Information Day, ये भी 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, और United Day तो आप जानते हैं, 1945 में, 24 अक्टूबर को, जब UN Charter आया था, और United Nation की स्थापना हुई थी, तो तब ही से हम इस दिन को मनाते हैं, अगर मैं बात करूँ, World Development Information Day की, तो ये पहली बार, 24 अक्टूबर 1973 में मनाया गया था, कब मनाया गया था, 24 अक्टूबर 1973 में, I hope, चीज़े समझ जाई हूँ, clear हूँ, question पे चल सकते हैं, देखे question, देखो, पहला question है, महिला थाने से related, पूछा है, कहां का जो महिला थाना है, वो भारत का पहला women-centric police station बन गया है, जिसे ISO certification मिला है, ISO certification का नाम है ISO 9001-2015 certification, ये certification पाने वाला जो महिला थाना है, कौन से like region का या area का महिला थाना है, ये है बुपाल का महिला थाना, बुपाल मध्यर प्रदेश का महिला थाना, ठीक है, MP मध्यर प्रदेश, बुपाल का ये महिला थाना है, जो पहला women-centric police station बन गया है, ठीक है, अगर मैं certificate की बात करूँ, तो 3 साल के लिए ये certification किया जाता है, 3 years के लिए, ठीक है, कितने साल के लिए, 3 साल के लिए, देखो महिला थाना, अगर मैं बात करूँ, तो ऐसा specific क्यों है, कि महिला थाना या पुरुष थाना, ऐसा क्यों है, देखो, जो normal police station होते हैं, उसमें तो सभी होते हैं, चैया male हो या female हो, दोनों होते हैं होने भी चाहिए, महिला थाना, specifically design इसलिए किया जाता है, कई बार क्या होता है, आप अपनी problem सिर्फ एक महिला होके, अगर मुझे ऐसा feel होता है, कि मैं ऐसी कुछ चीज़े हैं, जो सिर्फ एक महिला से कर सकती हूँ, तो उस चीज़ों को, उस बातों को, या उन emotions को, ठीक है हैं, मध्य नज़र रखते हैं, कि कुछ लोग जादा comfortable रहेंगे, जो जादा comfortable आप, दो लोग हैं आपके पास, being a girl, अगर में पास दो लोग हो, अपने emotions share करने के लिए, ठीक हैं, तो आप ममी या पापा मैं से किस के पास जाते हैं, generally लोग ममी के पास जाते हैं, I'm not saying कि पा ठीक, तो इसी लिए, basically concept, जो है महिला थाना का, वो इसी के around है, right, अब हमने बात की थी, कि ये certification तीन साल के लिए provide किया जाता है, ये certification, second ISO police certification है, बुपाल का, इससे पहले, मई 2003 में, मिसरोद police station, जो है, वो पहला ISO certification, उसको मिला था, ठीक है, अगर हम ISO international organization for standardization की बात करें, एक independent, non-governmental international organization है, with a member of 169 national standard bodies, ठीक है, अगर इसके secretary की बात करें, तो जनीवा सुजले लेंडमीन का secretary है, ठीक है, आगे चले, next देखें, देखो, next question है, next question है, Christopher Luxon has been elected as 42nd PM of which country, 42nd PM किस country के बने है, Christopher Luxon, ये बने है, New Zealand के, ठीक है, ठीक है, इनसे पहले जो previous थे, जिन्हें इन्होंने replace किया है, वो थे Crisp Hipkins, ठीक है, Crips Hipkins, अच्छा, अगर मैं इसकी बात करूँ, कि इनका, इनकी currency क्या है, तो वो है New Zealand dollar, ठीक है, क्या currency है, New Zealand dollar, इनकी currency है, ठीक है, currency क्या है, New Zealand dollar, currency पूछता है, और काउन से चीज़ पूछता है, बताइए, और capital पूछता है, ठीक है, capital क्या है, Wellington है, ठीक है, Wellington, इनकी capital है, दोई चीज़े पूछता है, capital, currency, ठीक, और क्या पूछेगा, PM बताई दिया question में, है ना, आगे चले, next देखे, 17 साल के grand master का नाम बताना है, जिन्होंने FIDE World Junior Rapid Chess Championship 2023, open source section में इन्होंने जीती है, तो इनका नाम है, रौनक सिदवानी, रौनक सिदवानी, तेरा साल के हैं, मेरे ख्याल से हाँ, देखो, रौनक सिदवानी जो है, वो बहुत ही कम age में grand master बने हैं, तेरा साल की उमर में ये youngest आप कह सकते हैं, यंगेस तो नहीं, बठा, यंग हैं काफी, तेरा साल की उमर में ये grand master बने हैं, 17 साल बन गए थे मतलब, तो 17 साल के जो grand master है, रौनक सिदवानी, ये माराश नाकपूर से बिलॉंग करते हैं, इन्होंने अभी FID World Junior Rapid Chess Championship जीती है, 8.5 इन्होंने, इनका स्कोर रहा है 11 आउंट में, ठीक है, अच्छा हारे कौन है, और सियने, नेस्ट रोफ रशिया के इनसे हारे हैं, ये 9th youngest player है हिस्ट्री में, and 4th youngest Indian हैं, जिन्होंने इस अवार्ड इस टाइटल को जीता है, अगर girl section की बात करूँ, तो गोवहर, बेदुल्विया, अजरवयजान की हैं, इन्होंने जीता है, क्या FID World Junior Rapid Chess Championship 2023 की, with a score of 9, 9 के score के साथ, ठीक है, girl section में, boys section में, दोनों में आपको पता चल गया है, कि किसने इस championship को जीता है, है ना, आगे चले, next देखें, next question है, किस Indian state government ने introduce किया है, एक poverty elevation scheme जिसका नाम है, और उन्दोई 2.0, state government का नाम बताओ, ठीक, दूसरा question क्या होना चाहिए, कि अभी ये 2.0 है, तो जो first था version, ठीक है, वो कब आया था, पहली बात, अगर मैं government का नाम पूछूं या बताओं, तो पूछूं तो आप बोलोगे असाम, और मैं बताओं त ठीक है, तो असाम, state government ने ये scheme on the way 2.0 जो scheme है, introduced की है, ये एक poverty elevation scheme है, basically, इसका जो first version था, आप कह सकते हैं, 2 October 2020 में आया था, अब 23 में दूसरा version लेके आई है, with some advancement, ठीक है, थोड़ा सा पैसों में आप कह सकते हैं, बढ़ोतरी हुई है, ठीक, अगर मैं बात करूँ, चीफ मिनिस्टर हिमन्त बिश्वा सन्मा की, तो उन्होंने इंटर्ड्यूस किया है, एक upgraded version, किसका, उनकी poverty elevation scheme on the way 2.0 का, ये जो scheme है, ये benefit करेगी, लोगों को, और ये उंद्रोई cards जो है, वो अब एक add-on feature है, 2.0 में, ये additional benefit है, जो लोगों को मिलेगा, ठीक है, ये empower करेगा, जो भी निम्नवर्क के लोग है, जिनको अतना advantage नहीं मिलता, या जो उतना like poverty line पे है, उन लोगों को, ये scheme benefit करेगी, it will reach the poverty elevation, like extend, ये जो 2.0 program है, ये extend करेगा, जो program initiate हुआ था 2020 में, ठीक है, 7.3 lakh new beneficiaries include होंगे, ठीक है, और total कितने लोग हो जाएंगे अब, 26 lakh लोग इसका benefit उठा पाएंगे, 26 lakh मही लाएं, जिने 1250 रुपे पर मन्त मिलेगा, हर 10 तारीक को, महीने की हर 10 तारीक को, 1250 रुपे मिलेंगे, ठीक है, समझ में आया, आगे देखें, आगे चलें, next पे देख देखो, state का नाम बताना है, जिसने हाल ही में recently launch किया है, location accessible multi model initiative scheme, ठीक है, location accessible multi model initiative scheme क्या है, देखो, location accessible मतलब की, जो location है, ठीक है, जो इधर एक जगा से दूसरे जगा जाने पे, आपको, जो भी problems होती है, ठीक है, या जो भी, असानी से अगर आप, कम fair में, कम price में, एक जगा से दूसरी जगा जहां पाएं, ये scheme, वही चीज़ प्रोवाइट करती है, कि आप एक जगा से दूसरी जगा, transportation जो हो, bus transportation जो हो वो basically cheaper rates पे हो, ठीक है, तो ये है, Udisa की सरकार, जिसने launch की है, location accessible multi-model initiative scheme, ठीक है, Udisa के जो चीफ मिनिस्टर है, नवीन पतनायक जी, इन्होंने location accessible multi-model initiative scheme launch की है, मलकंगिरी में, Udisa में, एंट इन्होंने announce किया है, ये Udisa state budget 2023-24 के दौरान, ठीक है, ये scheme offer करती है, reliable and affordable public transport, bus services आप कह सकते हैं, through Udisa, और ये basically rural areas में focus करेगा, अगर project की बात करें, तो implement होगा Udisa में, ठीक है, 3718 करोड की लागत के साथ, ठीक है, तीन साल के लिए, अगले तीन साल के लिए implement होगा, 2023-24 से लेके 2025-26 तक, है ना, आगे चले, next पे देखें, next question क्या है, next question है, कि RAC Limited ने अभी हाल ही में sign किया है, एक MOU, ठीक है, REC Limited जो है, उसने एक MOU sign किया है, उसने MOU sign किया है, किस के साथ, उसने MOU sign किया है, National Informatics Center Services, INC के साथ, ठीक है, किस चीज के लिए, for various information and communication technology and digital transformation services, ठीक है, तो अब question क्या है, अब पूछ रहा है, कि RAC Limited जो है, वो Ministry of Power के अंडर तो आती है, बट वो कैसी company है, दो तरह से question पूछा जा सकता है, एक तो इस MOU से related पूछ सकता है, कि किस चीज के लिए MOU sign हुआ, किस के साथ MOU sign हुआ, किसने, किन दो, मदब, दोनों में से किसी का भी नाम पूछ सकता है, कि किसने, National Informatic Center Services, INC के साथ MOU sign किया, फिलाना फिलाना, like, मुद्धों पे, या फिर RAC Limited को mention करके, कि RAC Limited ने किस organization के साथ, या किस basically, किस agency के साथ, organization के साथ, एक MOU sign किया, for various information and communication, technology and digital transformation services के लिए, तो ये भी बूच आजा सकता है, दो question और क्या मन सकता है, एक तो यही, कि एक ऐसी company है, ये एक महारतन company है, दूसरा question क्या मन सकता है, कि जो महारतन company है, ये किस ministry के अंडर आती है, that is ministry of power के अंडर आती है, तो ऐसे ही question बनते हैं, इन ही forms में बनते हैं, और सारी चीज़ आपक करेगा REC के ecosystem को by facilitating exploring of latest technology, जैसे artificial intelligence हो गई, machine learning हो गई, data analytics हो गया, blockchain हो गया, cyber security हो गया, in regions में, in areas में, latest technology जब आएगी, ठीक है, ये MOU, REC के ecosystem को in technology में, in areas में help करने बाला है, है ना, अगर REC, REC limited की बात करें, महारतनी company है, जैसे हमने देखा, ministry of power, government of India के अंदर, and ये registered है, RBI के साथ, as a non-banking finance company, public finance institution, and infrastructure finance company की तरह, incorporate हुई थी, 1969 में, और अगर इसके corporate office की बात करें, तो गुरु ग्राम हरियानमी corporate office है, registered office है, नहीं दिल्ली में, विवेक कुमार देवगन, इनके CMD है, ठीक है, समझ आया, ऐसा कुछ है नहीं, कि जिसमें, समझने में, आपको कहीं पे भी, किसी में में भी problem हो, है ना, आगे देखें, next चरहें, देखो, पूछ रहा है, कि कौन सा, किसने collaborate किया है, भारत संचार, निगम लिमिटेड के साथ, BSNL, क्या आपने सबने ही नाम चला होगा, तो, इच सेज की BSNL के साथ, इसने collaborate किया है, and they has established first ever BSNL base trans receiver station, ठीक है, पहला BTS, that is, base trans receiver station, जो है, वो established किया गया है, पहला BSNL और किसने ये काम किया है, कहां पे किया है, world highest battlefield, साचिन गेशर में, साचिन गेशर में, BSNL और जो हमारी Indian Army है, ठीक है, मैं, short form ये है, बट, space नहीं है, तो मैंने लिख दिया, Indian Army और BSNL ने, basically, collaborate किया था, ठीक है, और इन्होंने क्या किया है, शाचिन गेशर, जो है, जो highest battlefield है, वहाँ पे, पहला BSNL का, base trans receiver, जो station है, वो established किया है, ठीक है, Indian Army ने भारत संचार निगम लिमिटेड की help से ये किया है, ये provide करेगा mobile communication services, जो soldiers तेहनात हैं, शाचिन Glacier में, ठीक है, एक 15,500 feet की height पे, ठीक है, जो soldiers तेहनात हैं, वहाँ पे, उनकी ठंड का अनुमान लगाना तो बहुत ही मुश्किल है, ठीक है, आप हलकी सी ठंड हो जाती है, तो बोलने में दिक्कत हो जाती है, सोचो, वहाँ कितनी ठंड होगी ह तो जो टेली कॉम्मिनिकेशन है, या मोबाइल कॉम्मिनिकेशन है, वह बेटर हो पाएं, इसलिए इंडियन आर्मी ने BSNL के साथ ये कॉलाबरेट करके, बिसिकली एक BTS, जो बेस ट्रांस रिसीवर सेशन है, उसको अस्ताबरिश किया है, बीटी एस जो बेस ट्रांस रिसी इंडियन आर्मी की बात करें, तो नई दिली में हेड़कोर्टर है, मनोज पांडे जो है, वो चीफ है, चीफ ओफ आर्मी स्ताफ है, ठीक है, क्या नाम है, जर्नल मनोज पांडे, ठीक, आगे चलें, नेक्स देखें, नेक्स क्वेशन भी इन्हीं पे है, कि जो जर्नल da was prestigial president color theces स्को थोर्ड बिट्ड एन उफ नागा रेमेंट थीक थोर्ड बिटालियन ऊफ नागा रेजिमेंट पूरा लिख लेते हैं थोर्ड बिटालियन को दिया है थीक है थोर्ड बिटालियन उफ नागा रेजिमेंट को क्या मिला हैaf Antonio ऑ Leneva रेजिमेंट को prestigious president color मिला है तो एक question तो पूछ रहा है कि पहली बटालियन नागा रेजिमेंट की रानी खेत में हुई थी रेज ठीक है रानी खेत उत्राखंड में रेज हुई थी किस साल में हुई थी तो ये हुई थी 1970 में अगर मैं third का पूछूं कि third जो है वो कब रेज हुई थी वो एक October 2009 में हुई थी ठीक है इसकी अगर मैं बात करूं तो first of October 2009 2009 था हुझ ये ठीक है तो दोनों चीजें पता हुने चाहीं है पहला पूछला दूसरा पूछले तीसरा अब दूसरा आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में है ना पहला मैंने आपको बता दिया 1990 में रानी खेद उत्राखंड दूसरा मैंने आपको बता दूसरा आप मुझे बताओगे तीसरा मैंने आपको बता दिया करनल ललित चंद्रा कंध पाल जी ने ठीक है और नागा रेजिमेंट जो थर्ड बटालियन है जैसा मैंने आपको बताया था कि हल्दवानी में एक अक्टूबर 2009 में यह क्रेट हुई थी जो सिच्वेटेड है कुमाव हिल्स में ठीक है जहां पे कुमाव और नागा जो रेज भी है अगर मैं प्रेजेंट कलर की बात करूं तो इट इस कॉल्ड निशान और हाइस्ट ओनर है डाट कैन बेस्ट अपन एन्नी मिलिटरी यूनिट इन इंडिया और इट इस एंबल डाट इस बॉन बाई और यूनिट ऑफिसर ओन दी लेफ्ट हैंड आप दी यूनिफॉर अगर इंडिया नेवी की बात करूं तो फर्स इंडिया नेवी आम्ड पोर्स थी तो बी अवाड़ेट विद प्रेजिडेंट कलर बाई डॉक्टर आजिंदर परसाज जी ओन 27 मई 1951 तो यह पॉइंट भी इंपॉर्टन है पूछ सकता है देखो क्वेस्टन हमेशा या तो रिसेंट या फर्स जो चीज पहली बार हुई थी या रिसेंट अब किसने क्या जीता उस पे होती है ना तो फर्स आपको मेंशन कर दिया रिसेंट आपको बता दिया I hope यहां तक चीजें क्लियर हो कोई प्रॉब्लम ना हो again अगर कोई भी इशू है कोई भी प्रॉब्लम है you can let us know you can comment और we will reply ठीक है या तो comment section में आपको reply मिल जाएगा नहीं तो जो next section होगा उसमें आपके comment का reply किया जाएगा हर possible way से कोशिश की जाएगे आपको समझाने की ताकि आपको better understanding मिले है ना तो चलिए इसी के साथ आज के session को wrap up करते हैं we will be meeting you tomorrow and last but not the least happy dashara to all of you thank you you